नमस्कार दोस्तों, Sewing Machine Guru की चैनल में आपका स्वागत है। आज हम आपको बताने वाले हैं Usha Janome Allure machine है आपके पास, या Brother की एल एक्स ट्वेंटी सेवन या Brother की कोई भी मॉडल है आपके पास, या Singer की कोई भी मॉडल है जो होम Sewing Machine है। आज हम आपको बताने वाले हैं होम Sewing Machine के फुट के बारे में जानकारी देने वाले हैं। तो अब हम आपको बताएंगे होम Sewing Machine के फुट बहुत सारे प्रकार के आते हैं। आपके machine के साथ तो कम से कम चार, पाँच या छः आए होंगे। उसके अलावा आपको एक्स्ट्रा एसेसरी में काफ़ी प्रेशर फुट मिल जाते हैं, जो हमने ये वीडियो में आपको दिखाया हुआ है। ये हर फुट के बारे में जानकारी हम देंगे, हर फुट कितने का आता है और हर फुट क्या वर्क करता है, उसकी पूरी जानकारी हमारे वीडियो में आपको मिलेगी। तो हमारा ये वीडियो आप एंड तक देखते रहिएगा, तो आपको पूरी फुट की फंक्शंस, अवेलेबिलिटी, प्राइजेस और सब आपको मिल पाएगा। तो आज हम आपको जो होम Sewing Machine में जितनी भी एक्स्ट्रा एसेसरी आती है वो सबके बारे में आपको हम डिटेल देने वाले हैं। तो हमारा वीडियो हम स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम आपको बताएंगे जिगजैग फुट। ये हर machine के साथ कॉमन है और हर machine के साथ आएगा। ये जिगजैग फुट है, इससे आप स्टिच कर पाएंगे और जिगजैग टाइप टाइप की चौड़ी स्टिचेस कर पाएंगे। इसको जिगजैग फुट बोलते हैं। इससे आप सिलाई का भी काम कर सकते हैं और जिगजैग का भी काम कर सकते हैं। उसके बाद में ये आपको मिलेगा प्लास्टिक का फुट है। ये प्लास्टिक का फुट कभी आपके पास कोई भी चिकना कपड़ा, नेट या कुछ भी आता है जो आपका स्टील वाला प्रेशर फुट नहीं खींच पाता है, तो ये आपको प्लास्टिक वाला फुट भी मार्केट में अवेलेबल मिलता है। उसके बाद में ये आएगा आपको hemming foot, roll hemming foot बोलते हैं। ये रोल हेमिंग फुट में यहाँ पे नीचे राउंड कट दी गई है, इसलिए आपकी हेमिंग राउंड होगी। ये फुट में आपकी हेमिंग राउंड होगी। उसके अलावा आपको मैं दूसरा दिखाता हूँ। उसके अलावा उसके बाद में आता है flat hemming. Flat hemming means के आपके कपड़े को वो फ्लैट हेम करके पिको करेगा, आपका कपड़ा राउंड नहीं करेगा, वो उसको चिपका के उसके ऊपर सिलाई मार देगा। उसके बाद में हम आपको बताएंगे पिंटक फुट। ये जो है सेवन ग्रुप पिंटक फुट है, इसमें सात खांचे दिए गए हैं, इसलिए इसको सेवन ग्रुप पिंटक फुट बोलते हैं।
इससे आपके कपड़े में छोटी-छोटी आपको कोई भी कपड़ा चिप चिपटी लेके सिलाई मारनी है तो ये पिंटक में सिलाई होती है। ये जो है नाइन ग्रुप पिंटक फुट है। इसमें आपके नाइन खांचे दिए गए, इस, इसलिए इसको नाइन ग्रुप पिंटक फुट बोलते हैं। ये आपके कपड़े में पिंटक करने के लिए काफ़ी काम करता है। उसके बाद में हम आपको बताएंगे थ्री वे कोडिंग फुट। ये जो है यहाँ पे ऊपर से आप तीन एंकर की डोरियाँ डाल के आपकी जिगजैग की पैटर्न से कुछ भी नई स्टिचेस कर पाएंगे। ये सब के फुट के बारे में हमने हम उसके बाद में भी हर फुट का एक सिंगल वीडियो बनाने वाले हैं और आपको उसकी जानकारी मिलती रहेगी। तो हमारी चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना ना भूलें, जिससे आपको ये सब फुट की वीडियो बारी-बारी मिलती रहे और उसका नोटिफिकेशन आपके पास आता रहे। ये जो फुट है आपका, ये डोरी पाइपिंग फुट है। यहाँ से आप डोरी पसार करके डोरी पाइपिंग बना सकते हो। ये डबल डोरी करनी है तो भी आप उसके अंदर दो डोरी डाल के भी काम कर सकते हो। इसको डोरी पाइपिंग फुट कहते हैं। उसके बाद में ये हमारे पास है सिंगल फुट। इस ये आपकी जिपर लगानी हो तो भी काम लगती है और आपको सिंगल सिलाई करनी हो तो भी काम लगता है। ये सिंगल फुट कहलाता है। उसके बाद में हम आपको बताएंगे गेदर फुट। ये गैदरिंग फुट है। आपके कपड़े में थोड़ी थोड़ी चूनर करनी हो तो ये फुट लगा के आप आसानी से चूनर कर सकते हो। और ये जो खांचा दिया गया है, ये खांचे में से आप प्लेन कपड़ा पसार करके ऊपर का कपड़ा आपका प्लेन रहेगा और नीचे के कपड़े में चूनर आती रहेगी, वैसा भी काम आप कर सकते हो। ये जो एक स्पेशल फुट है, इसको एप्लिक फुट बोलते हैं। अगर आप कोई भी डिज़ाइन पैटर्न बनाते हैं तो आपको सामने से ये फुट, अगर जिगजैग फुट यूज़ करोगे तो आपको परफेक्ट मेजरमेंट नहीं दिखेगा और सामने का कोई भी पोर्शन आपको नहीं दिखेगा, तो आपकी लाइन आड़ी टेढ़ी जाने की गुंजाइश रहती है। इसलिए ये एप्लिक फुट लगाने से आपको सामने की डिज़ाइन परफेक्ट दिखेगी और आपको कैसे उसको मोड़ना है, कैसे कहाँ ले जाना है, कौन से पेचिस के ऊपर आपको करना है, वो सब आपको आसानी से पता चलता रहेगा। इसलिए इसको एप्लिक फुट बोलते हैं। ये हमारे पास अवेलेबल मिल जाता है और हम आप इसका भी वीडियो बनाने वाले हैं, तो आप हमारी चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। उसके बाद में आपके बताते हैं ब्लाइंड हेम फुट। इसको ब्लाइंड हेम फुट बोलते हैं। और कप आ, पैंट की मोरी बन को सिलाई करने के लिए भी ये बहुत ही काम लगता है। इसका वीडियो भी हम बहुत ही जल्द बनाएंगे, तो आपको आशा रखता हूँ कि हो सके इतना जल्दी आपको वो मिल जाएगा। ये है कंसोल जीपर फुट। आपको कंसोल जीपर, इनविजिबल जीपर भी बोलते हैं और कंसोल जीपर भी बोलते हैं। ये जीपर लगाने के लिए ये फुट बहुत ही काम लगता है। इसका भी वीडियो आपको अपडेट में मिलता रहेगा।
ये है bead foot. Bead foot means के मोती फुट। अगर आपके पास मोती की कोई भी माला है, शेर है, तो आप जो भी तीन एम एम चार एम एम की मोती की माला को आप जहाँ पे भी लगाना हो वहाँ पे बहुत ही आसानी से लगा सकते हैं और आप मोती का एंटीक वर्क कर सकते हैं। इसके बाद में आ गया ये डार्निंग फुट। इसको डार्निंग फुट बोलते हैं। ये डार्निंग फुट है, अगर आपको एम्ब्रॉयडरी करनी है तो आपके कपड़ा, कपड़े को ये नीचे की साइड पे प्रेस करके रखेगा और आपके एम्ब्रॉयडरी में फिनिशिंग आएगी। इसके बाद में ये जो आता है वो ओवरलुक फुट है। ये ओवरलुक फुट से आप बिना कटर का ओवरलुक का काम कर सकते हो और आपको ओवरलुक जैसी स्टिच और डिज़ाइन मिलेगी और आपको ओवरलुक करने के लिए बाहर ड्रेस के नीचे इनर में जो आप दो कपड़े ज्वाइन करते हो इसको आपको ओवरलुक करवाने कहीं बाहर न जाना पड़ेगा और आपके machine में स्टिचेस सिलेक्ट करके आप काम कर सकते हो। ये ओवरलुक करने का भी हम आपको वीडियो बताएंगे कि आप कौन से फंक्शन से क्या काम कर सकते हो। ये भी एक बहुत ही बढ़िया फुट है। इसके बाद में आता है रोलर फुट। ये जो रोलर फुट है, कई बार क्या होता है कोई कपड़ा बहुत ही जाड़ा होता है और आसानी से खींच नहीं पाता है, तो ये रोलर ये आसानी से आपका फुट कपड़ा खींचने का काम करेगा और आप आसानी से सिलाई या जिगजैग कर पाएंगे और पैटर्न गिरा पाएंगे। तो ये रोलर फुट भी कभी बहुत काम लगता है। इसके बाद में ये ब्रेडिंग फुट, ये इसको फ्रिंज फुट बोलते हैं, फ्रिंज फुट। ये आपको जिगजैग की पैटर्न गिरा के देता है। यहाँ से जिगजैग की पैटर्न थ्रेड जाएंगे और बाद में आप उसको निकाल देंगे तो आपने डिजिटल जिग जिगजैग किया होगा वैसा इफेक्ट आएगी। इसका भी बहुत ही जल्दी हम आपको वीडियो बना के इसमें कैसा काम होता है ये बताएंगे। तो हमारी चैनल पे ये वीडियो को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना मत भूलिएगा, आपको लेटेस्ट अपडेट भी मिलता रहेगा। ये है ब्रेडिंग फुट। ये ब्रेडिंग फुट से आप कोई भी तैयार आपके पास लेस है और उसमें से आपको उसका कुछ भी काम करना है या सीक्वेंस की आपके पास स्ट्रिप आई है और उसको आपको सिलाई करनी है, तो ये एडजस्ट करके आप इसके बीच के वाला खांचा एडजस्ट करके आप लेस पट्टी है कुछ भी इसमें से पसार करके ऊपर उसके ऊपर आप सिलाई भी कर सकते हो और डिज़ाइनेबल स्टिच सिलेक्ट करके उसके ऊपर एम्ब्रॉयडरी स्टिचिंग भी कर सकते हो। तो ये फुट भी बहुत काम लगता है। इसके बाद में दूसरी एक अटैचमेंट आती है, ये है फ्लावर फुट। देखिए ये फ्लावर फुट आपके machine में राउंड गोल गोल राउंड करेगा और उसकी उससे आप काफ़ी भी पैटर्न भी गिरा पाते हैं। ये राउंड फुट भी बहुत ही काम लगता है और एंटीक वर्क काम करने के लिए बहुत ही बढ़िया काम करता है। ये भी इसका डेमो हम बहुत ही जल्दी हमारी चैनल पर रखने वाले हैं। हमारी चैनल पे अभी हमने हर फंक्शंस का, हर स्पेयर पार्ट का अलग-अलग वीडियो बना के रखने वाले हैं, तो हमारी चैनल को लाइक सब्सक्राइब करके रखोगे तो नया अपडेट आपको मिलता रहेगा। ये है रफलर फुट, इसको रफलर अटैचमेंट कहते हैं। इससे आप प्लेटिंग गिरा सकते हो। ये जो फंक्शन दिया गया हुआ है वन एक छः बारह, ये जो चीज़ है आपको एक स्टिचेस पे प्ले एक प्लेटिंग करेगा, तीन स्टिचेस पे प्लेटिंग करेगा, बारह स्टिच स्टिचेस पे प्लेटिंग करेगा। ये पूरा आपको प्लेटिंग का ये अटैचमेंट दिया गया है। ये देखिए, अगर आपको बीच में सिलाई करनी है तो इसको स्टार पे कर दोगे तो ये प्लेटिंग अटैचमेंट बंद हो जाएगा। तो ये रफलर अटैचमेंट भी इसके अंदर लगता है। तो यदि आपके पास कोई भी सिंगर, उषा, Brother कोई भी मशीनरी है तो आप ये सब सारे फुट अपने मशीनों में उपयोग कर सकते हैं और आप इसकी फंक्शन का पूरा उपयोग आपके machine का कर सकते हो। अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करके रखिएगा। आपको ये हर फुट की जानकारी हम देते रहेंगे और आपको लेटेस्ट अपडेट मिलता रहेगा। अगर हमारा अच्छा वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक, सब्सक्राइब, शेयर करना मत भूलना। हमारा वीडियो एंड तक देखने के लिए आपका धन्यवाद।